आनंद लो प्रतिदिन जीवन का में आपका स्वागत है। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। मुझे विश्वास है कि परमेश्वर का नाम आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन ला सकता है। मैं ये भी मानती हूँ कि मन में ठान लेने पर आप कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हमारे साथ इस चर्चा में सम्मिलित हो जाइए। ये गंभीर होने का समय है। हमें परमेश्वर के साथ अपने संबंध के प्रति गंभीर होना चाहिए। तुम्हारा रवैया या तो गर्मजोशी से भरा हो या या बिल्कुल ठंडा हो, गुनगुना नहीं चलेगा, क्योंकि गुनगुने रवैये को मैं नहीं स्वीकारती। सिर्फ ये नहीं काफी कि आप हर रविवार चर्च जाएं। मैं ये बात हमेशा बोलती हूँ और आज रात फिर कहूंगी, अगर मैं एक हफ्ते तक गैरेज जाऊंगी तो मैं कार नहीं बन जाऊंगी। आमीन। आज कुछ लोगों से बातचीत करते समय कुछ ऐसे लोगों का जिक्र चला जिसके जिनसे मैं भी परिचित थी। वे मनोरंजन उद्योग से जुड़े हैं। मैंने पूछा मैंने पूछा क्या वो ईसाई हैं? तो उन्होंने जवाब दिया, हाँ, वो तो यही समझते हैं, वो चर्च जाते हैं, लेकिन उनका व्यवहार अ, कुछ समझ नहीं आता। ये बात खेदजनक है। फिर भी कई लोग इसी तरह के हैं। वे चर्च तो वे चर्च तो जाते हैं, पर वैसा जीवन नहीं जीते। क्यों? वजह है अनुशासन, समर्पण की कमी। वो गंभीर नहीं है। वो आने वाले कल से बेखबर होकर जी रहे हैं, पर कल तो आएगा ही। <laughs> बिना अनुशासन के वर्तमान सुखी लगता है, लेकिन बाद में अनुशासनहीनता इसे अपनाने वालों को अच्छाई का पाठ पढ़ाती है। ऋण चुकाने के प्रति गंभीर हो जाइए। आपकी प्रतिक्रिया विचार करने पर मजबूर करती है, सचमुच। जब कई वर्षों पहले मैंने और डेव ने ऋण चुकाने का निश्चय किया तो हमें बहुत मुश्किलों का मुकाबला करना पड़ा, क्योंकि हम उस समय अनुशासित नहीं थे और इस बारे में नहीं जानते थे। आज ऐसा नहीं है। मेरे मेरे बटुए के अंदर क्रेडिट कार्ड भरे हुए हैं और मैं सबका ऋण महीने के अंत तक चुका दूंगी। आप आप अपनी चादर से बाहर पैर नहीं फैला सकते। देर सवेर ये छोटी पड़ जाएगी, आज नहीं तो कल।
ये भी हो सकता है कि आप अचानक आर्थिक लाभ से चमत्कृत रह जाएँ, जिसके लिए जिसके लिए हर कोई प्रार्थना करता है, लेकिन सबको ऋण मुक्ति प्रार्थना सभा में सम्मिलित होने का अवसर नहीं मिल पाता, जहाँ प्रार्थना की कतार में खड़े आपके सिर पर किसी संत का हाथ पड़ जाए और और आप उसी वक्त ऋण से मुक्त हो जाए। ये उन लोगों के लिए अच्छा नहीं है। मैं मानती हूँ कि कभी-कभी निर्दोष लोग अज्ञानवश अथवा किसी और और कारण से संकट में पड़ जाते हैं। सच यह है कि परमेश्वर चमत्कार चमत्कार करते हैं। वो हमें कष्टों के जाल से मुक्त कराते हैं, हमारी पीड़ा को दूर करते हैं। लेकिन क्या इसलिए जीवन को लापरवाही से चलाना ठीक होगा? नहीं, जीवन यापन का सही मार्ग है सिद्धांतों का मार्ग। अच्छाई के बीजों को तब तक बोते रहिए जब तक बुराई का बीज समाप्त न हो जाए, और फिर देखिए बदलाव, सफलता की अनगिनत सीढ़ियाँ चढ़ते जाएँगे आप। सिद्धांतों को अपनाइए, उन्हें जीवन में उतारिए, अपने जीवन का सुनिश्चित ढरी बनाइए और फिर परिवर्तन का आनंद उठाइए। परमेश्वर वास्तव में चमत्कार दिखाते हैं। हमें हमें अपने आसपास प्रतिदिन चमत्कारों के दर्शन होते रहते हैं। मैं आज जो हूँ वो एक चमत्कार ही है, क्योंकि मैं अपनी पृष्ठभूमि जानती हूँ। लेकिन हम चमत्कारों की बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं। यहाँ तक कि कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कर्तव्य पालन बिल्कुल भी नहीं करते। आप अब सालों साल अपने शरीर को अपने शरीर को दुत्कारिए, फिर बीमार पड़ने पर सोचिए कि अभी एक चमत्कार स्पर्श से आप अच्छे हो जाएँगे, और ऐसा होने पर फिर से दसियों साल तक अपने शरीर की दुर्गति कीजिए। Yesu ने एक महिला का इलाज कहा और कहा, जाओ अब पाप मत करना, चाहे कितना भी बुरा समय आए, चाहे आप जाने या न जाने, लेकिन शरीर की दुर्गति करना बुरा है। बाइबल में स्वास्थ्य, आराम और निंद्रा संबंधी अनेक नियम हैं। धरती के धरती के झरनों में सोडा नहीं बल्कि जल बहता है। झरनों में जल बहता है। क्या क्या मैंने सोडा पिया है? ज्यादा ज्यादा तो नहीं, लेकिन पिया है। मैंने मैं दिन में दो ढाई कप कॉफी पीती थी, इसलिए मेरे जीवन में एक समय ऐसा था जब मैं कैफीन की थोड़ी मात्रा ही से शरीर को अस्वस्थ महसूस करती थी। किंतु कई सालों की अच्छी देखभाल के बाद मैं अब ज्यादा नहीं पर थोड़ी मात्रा में ये सब ले सकती हूँ। आजकल मैं थोड़ी मात्रा में ये सब पी सकती हूँ, ज्यादा नहीं ले सकती। बाइबल कहती है कि सीमा में रहकर हर चीज का आनंद लो। मैं मिठाइयाँ भी खाती हूँ पर रोज नहीं।
तो बात का सार ये है कि स्वयं की दुर्गति नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दुर्गति अति की संगिनी है और अति और अति शैतान की आरामगाह है। क्या आपने सुना? दुर्गति अति की संगिनी है और अति शैतान की आरामगाह है। आप कहेंगे, मेरे साथ मेरे साथ चमत्कार क्यों नहीं होते? तो बताइए तो बताइए क्या आप रात को सोते हैं, पर्याप्त पानी पीते हैं, आराम करते हैं, आचार के नियमों का पालन करते हैं? क्या आप एक दिन एक दिन सब कुछ भूलकर शरीर को ढीला छोड़ते हैं, अपने मन को तनाव मुक्त रखने के लिए कुछ करते हैं, या लोगों की खुशी के लिए वो सब करने में व्यस्त हैं जो परमेश्वर आपसे नहीं करवाना चाहता? फिर भी आपको अचरज है कि आप अवसादग्रस्त होकर डॉक्टर के पास क्यों भागते हैं, वो भी सप्ताह में तीन बार? <laughs> आपको पता है, मुझे लगता है ऐसी कई बातें हैं जिनके बारे में हमें चर्च में चर्चा करनी चाहिए। चर्च की भूमिका धर्म पालन संस्था से बढ़कर हो जाती है जब सभी लोग धर्म का अनुकरण कर रहे हो। मुझे आपको हर समय धार्मिक सिद्धांत नहीं समझाने हैं, बल्कि जीने का सही ढंग बताना है। हमें अच्छे संबंध बनाने के लिए, स्वयं को उदाहरण बनाने के लिए मार्गदर्शन चाहिए, ताकि अधिक से अधिक लोग प्रेरणा लेकर चर्च तक आए, चाहे हम उपदेशक बने या न बने। उपदेशक बनना कोई जरूरी नहीं। मैं आपको उस बिंदु तक ले जाना चाहती हूँ जहाँ अज्ञान में डूबे लोगों को बाइबल की मदद से जगाने की बजाय आपका व्यक्तित्व आत्मजागरण का संदेश जुनाए, ताकि वो कह सके कि आप सचमुच अलग हैं। हाँ, ये हो सकता है, या ये बिल्कुल हो सकता है। लेकिन इस समय मैं कुछ कुछ लोगों का मन पढ़ रही हूं, वो सोचते हैं कि ये तो बड़ा ये तो बड़ा कठिन काम है। <laughs> आपको नहीं मालूम मेरे ऊपर क्या बीत रही है और कितना बड़ा संकट है। जब Yesu ने दृष्टांत किया तो हमें सांत्वना सांत्वना और सलाह सलाह देने के लिए, हमारी सहायक, शिक्षक और मध्यस्थ बनने के लिए पवित्र आत्मा को धरती पर भेजा। बाइबल ये कहती है कि पवित्र आत्मा हमारे दोषों को सिद्ध करेगी।
दोष सिद्ध और आलोचना करने में अंतर है। वास्तव में कई बार जब पवित्र आत्मा किसी मनुष्य से प्रश्न करती है और वो स्थिति को समझने में असफल हो जाता है तो शैतान वहाँ पहुंचकर परमेश्वर की अच्छाइयाँ छीन लेता है और हमारी आत्मा को पाप के असहनीय बोझ के नीचे दबा देता है। आप समझते हैं कि जब भी परमेश्वर आपके किसी बुरे काम को सुधारते हैं तो इसके पीछे उनका प्रेम ही छिपा है। वो हमारी चिंता से व्याकुल हैं, इसलिए ऐसा कर रहे हैं। और अच्छा यही है कि हमेशा हमेशा मार्ग से विचलित होने पर परमेश्वर हमारा मार्गदर्शन करे, वरना हम अज्ञान के अंधकार में अंधे और बहरे की तरह हमेशा भटकते रहेंगे, कस्तूरी मृग के समान व्यर्थ ही खोज में उलझे रहेंगे, जबकि अभीष्ट अभीष्ट तो हमारे सामने है। लेकिन उसे पहचानने के लिए हमारी आत्मा को सही निर्णय और समर्पण की मदद चाहिए। तो हमारे अंदर कस्तूरी की गंध परमेश्वर से हमारे संबंधों की गहराई पर निर्भर है। शायद कुछ लोग ये भी सोचे, ऐसा ऐसा मैंने देखा है कि जब लोग वास्तविकता को जानकर अपनी कमियाँ कमियाँ देख लेते हैं तो हताशा में किसी प्रकार के सुधार की कोशिश भी नहीं करते। कहने लगते हैं जैसे, मेरा मुँह भी खराब है, मैं ऋण में डूबा हुआ हूँ, मेरा घर अस्त व्यस्त है, शादी टूट रही है, बच्चे बच्चे कहना नहीं मानते, मेरा वजन चालीस किलो बढ़ रहा है, मुझे सब कुछ खराब लगता है। अब तो सिर्फ कोई चमत्कार ही कुछ कर सकता है। <laughs> इस विषय पर बात करने की दैवीय प्रेरणा मुझे मिली ताकि मैं यहाँ बैठे हुए या टीवी पर कार्यक्रम देखते हुए कुछ लोगों को समझा सकूँ। मेरी बात पर ध्यान दीजिए। एक बार मैं एक समस्या पर गंभीरता से सोचिए। मान लीजिए कि आपको बहुत गुस्सा आता है। आज आज यहाँ बैठे कोई कोई महानुभाव मेरे गुस्से के बारे में कुछ कहेंगे? बाइबल कहती है, बाइबल कहती है गुस्सा मत करो। यह हमारी क्रोधागिन को शांत करने को कहती है। शांत होकर बात करें और कानों को चौकन्ना रखें। मनुष्य का क्रोध परमेश्वर के बताए नेकी के मार्ग से उसे भटका देता है। प्रेम को क्रोध नहीं आता। <laughs> और भी कई उदाहरण हैं। जो इंसान अपनी भावनाओं को नियंत्रण नहीं रखता, यानी अपने सेवनों को वश में नहीं रखता, वो एक उजड़े हुए शहर के समान है जिसकी चार दीवारें टूट चुकी है और कोई भी शत्रु अंदर आ सकता है। इसलिए जब हमारे क्रोधी स्वभाव के कारण आए संकट के द्वारा परमेश्वर हमें कुछ समझाना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी क्रोधी प्रवृत्ति को स्वीकारना चाहिए। हम कहते हैं, ठीक है, अगर इसने ऐसा किया तो मुझे क्रोध नहीं आएगा, या वैसा होने पर मैं क्रोध को शांत रखूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे क्रोध नहीं आएगा।
लेकिन एक बात मत भूलिए, आपको अशांत करने के लिए कोई ना कोई कारण अवश्य उत्पन्न हो जाएगा, चाहे आपके उस कारण के विषय में कभी ना सोचा हो, क्योंकि शैतान आपको उकसाने के लिए कुछ न कुछ करता ही रहता है। जब तक आप स्वयं की शांति के लिए संसार को परिवर्तित करने का प्रयत्न करते रहेंगे, तब तक आप सदैव अशांत रहेंगे। लेकिन जब तक आप बाधाओं के बीच भी शांति से व्यवहार करेंगे तो कुछ भी करे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप शैतान की पहुंच से बाहर निकल ही आएंगे, वो कुछ नहीं करेगा। इसलिए परमेश्वर के समक्ष आवेश को रोकने की प्रार्थना मत कीजिए। बाइबल कहती है कि मनुष्य में आवेग अवश्य भावी है, लेकिन आवेगों के वशीभूत नहीं होना चाहिए। आवेगों को दूर करने की दूर करने की चेष्टा मत करिए, बल्कि उनके बीच शांत रहने की प्रार्थना करिए। तब कोई समस्या नहीं है। आप ईश्वर के निकट है, आप ईश्वर के निकट है। चलिए आपके बुरे स्वभाव का कारण ईर्ष्या को ले लेते हैं। आप अपने मित्र, अपने संबंधी से ईर्ष्या करते हैं। इसे नियंत्रित करने के लिए परमेश्वर का, अ, परमेश्वर के प्रेरित मार्ग पर चलिए। मुझे देखिए, आपको एक बात बताती हूँ, आप सर्वश्रेष्ठ मनुष्य सिर्फ इसलिए नहीं बन सकते क्योंकि आप हर रविवार चर्च जाते हैं, दूसरों द्वारा की गई 20 मिनट की प्रार्थना सुनते हैं। मुझे हर रोज टीवी पर देखने से भी आपको आत्मबल मुझे हर रोज टीवी पर देखने से भी आपको आत्मबल प्राप्त नहीं होगा। थोड़ी मदद अवश्य मिलेगी। सिर्फ एक सोच आपकी आपकी मदद कर सकती है। क्या सचमुच आ, क्या सचमुच मुझे आज का संदेश सुनना चाहिए? ठीक है, आपने संदेश सुनकर नोट्स बनाए, आवश्यकता अनुसार टेप और किताबें खरीदी, आपने टीवी देखना कम किया, कुछ दिन भोजन छोड़ा और इस तरह गपबाजी के बीच भोजन कक्ष में बर्बाद होने वाला समय बचाया। सही कहा ना? अपनी कार में बाहर जाइए, एक पार्क में शांति से बैठकर सोचिए, ठीक है परमेश्वर, मेरा ये समय सिर्फ आपको समर्पित है। मैं इस बुरे स्वभाव को छोड़ना चाहता हूं क्योंकि आप मुझे ऐसा नहीं बनाना चाहते और मैं जानता हूं कि सिर्फ आप ही मुझे बदल सकते हैं। मेरी बुराइयां दूर करने में केवल आप ही समर्थ हैं। मैं यहीं बैठकर पढ़ूंगा। आप बुरे स्वभाव को व्यक्तित्व संवारने वाली श्रृंखलाएं सुनकर नहीं सुधार सकते, कभी भी नहीं।
क्यों है ना? ये सब मेरे अनुसार महत्व की बातें हैं। किसी एक चीज पर ध्यान केंद्रित करिए, एक साथ कई काम करने की कोशिश ना करें। शब्दकोश में क्रोध की परिभाषा देखिए और उसे नोट करिए। जीवन में सफलता के लिए गंभीरता होना आवश्यक है। बाइबल कहती है हमें उबरना होगा, उबरना होगा। जो उबर जाएगा नहीं तो जीवन में आनंद आएगा नहीं। व्याख्या में कहा गया है कि हम सबके भीतर किसी न किसी बुराई का अंश है जिसे दूर करना है। मैं अपनी मित्रों को बता रही थी कि परमेश्वर मुझे हर बार किसी विपरीत स्थिति में डाल देते हैं, लगता है अब बस हो गया। इतनी परेशानियों के बीच कोई कैसे, कोई कैसे जीवित रह सकता है? आ, मैं अब नहीं जी सकती। इतनी परेशानियों का सामना कोई कैसे कर सकता है? क्या आपने भी यही अनुभव किया है? परमेश्वर, परमेश्वर मुझे परीक्षा में डाल रहे हैं। एक बार, एक बार जब डेव के प्रति आदर के अभाव में हमारा व्यवहारिक जीवन तनाव में था, मुझे लगा कि डेव भी तो मेरा सम्मान नहीं करता। और जब ये विचार आकार लेता गया तो मैंने सोचा जरूर परमेश्वर उसकी मनस्थिति को ऐसे ही उलझा रहे होंगे। मैंने डेव से पूछा, उसका हृदय भी हमारे खराब संबंधों के कारण व्यथित है? तो डेव ने कहा, अ, अ, नहीं, ऐसा नहीं है। <laughs> और तब मैंने कहा, परमेश्वर हमेशा मैं ही क्यों? आप मेरे पीछे ही क्यों पड़े रहते हैं? मुझे जवाब मिला, सुनो Joyce, तुम मुझसे बहुत ज्यादा मांग रही हो। बिना ये जाने कि तुम्हारे पास कितना कुछ है, तुम्हें फिर भी असंतोष है। हमें कमियों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, और जब हम उन कमियों के कारण संकटग्रस्त या बेचैन हो तो परमेश्वर का धन्यवाद करना चाहिए कि वो हमें अंधकार में नहीं डूबने देते, बल्कि हाथ पकड़कर जीवन का सही मार्ग दिखाते हैं। वास्तव में प्रगटीकरण तीन में ये कहा गया है कि ढीला ढाला स्वभाव, ढीला ढाला स्वभाव छोड़ो, गुनगुने पानी की तरह मत बनो। आप तीसरे अध्याय की पंद्रहवीं पंक्ति से लेकर उन्नीस पंक्तियों पर ध्यान दीजिए। इसमें लिखा है कि जिनसे, जिनसे परमेश्वर स्नेह करते हैं, उनके दोषों पर नजर रखते हैं, उन्हें सुधारते हैं, अनुशासित करते हैं। इसलिए हमेशा उत्साहित रहिए, उमंगों की गर्मी और उत्तेजना की तेजी को अपनाइए। कभी-कभार हम ये भी सोच लेते हैं कि ठीक है, परमेश्वर मुझसे कम स्नेह रखते हैं तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ।
ये समय गंभीर होने का है। यूहन्ना पांच, क्या आपके कार्य सही है? क्या आपको यह सही लगता है? बाद में यहूदी उत्सव मनाया गया जिसके लिए यीशु यरूशलेम गए। तो वहां भेड़ों के द्वार के निकट एक तालाब था। इब्रानी भाषा में तालाब को ब्रेथेस कहते हैं, जिसमें पांच डहोइयां होती हैं। इनमें अनेक बीमार, अंधे, अपाहिज और लाचार लोग पड़े थे और पानी के उबलने की प्रतीक्षा कर रहे थे। वो चमत्कार की प्रतीक्षा कर रहे थे। पानी के उबलने की प्रतीक्षा कर रहे थे। वो चमत्कार की प्रतीक्षा कर रहे थे। परमेश्वर का भेजा कोई देवदूत, क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्गदूत कुंड में उतरकर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वे चंगा हो जाता था, चाहे उसकी कोई बीमारी क्यों न हो, वो ठीक हो जाता था। वह एक मनुष्य था जो 38 वर्ष से बीमारी में पड़ा था, वहीं 38 वर्ष से। यीशु ने उसे पड़ा हुआ देखकर और ये जानकर कि वो बहुत दिनों से इस दशा में पड़ा है, उससे पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है? तू चंगा होना चाहता है? क्या तू सचमुच चंगा होना चाहता है? सचमुच? आप समझे? यीशु ने कहा कि क्या तुम सचमुच इस समस्या को दूर करने के प्रति गंभीर हो? और मैं आज यहाँ उपस्थित तथा टीवी पर यह कार्यक्रम देखने वाले सभी लोगों से यही सवाल करती हूं, क्या आप सचमुच जीवन को सहज बनाने के लिए गंभीर हैं? क्या आप इसका मूल्य चुकाने को तैयार हैं? बहुत से लोग परमेश्वर विशेष वरदान की कामना करते हैं जिससे जिससे उनके अंदर भी देवत्व जागृत हो। आत्मज्ञान का कोई मूल्य नहीं है, ये आपकी कोई वस्तु आपसे नहीं छीनता, लेकिन लेकिन ईश्वर का कृपा पात्र बनने के लिए आपको कुछ देना पड़ता है, कुछ बातों के लिए गंभीर होना होगा। आपको कुछ चीजों को त्याग देना होगा, कुछ आदतों को जीवन से दूर करना होगा जिससे वे कभी आपके निकट ना आए। अपने स्वभाव, विचार, शब्दों, खर्चीली आदतों, मित्रों, पोशाक, बातचीत और खान पान को बदल देना होगा। मैंने वो आपके जीवन का स्वरूप ही बदल दिया है। मैं ये सच कह रही हूं, मैंने तो आपके जीवन का स्वरूप ही बदल दिया है। आप ठीक होने के लिए गंभीर हैं? ये बात यीशु ने उस आदमी से पूछी थी जो 38 वर्षों तक वहीं पर बीमारी में पड़ा हुआ था। वैसे ये प्रश्न संवेदना रहित लगता है। अगर आप अपने हृदय का सारा दुख मेरे सामने प्रकट करें, आपके आंसू बहे और मन व्यथित हो, और मैं आपसे पूछूं क्या आप सचमुच गंभीर हैं?
शायद आप सोचे, कैसे मिनिस्टर है ये? उस असहाय ने उत्तर दिया, श्रीमान, जब पानी मेरी ओर आ रहा था तो कोई नहीं था, लेकिन जब मैं पानी की ओर, जब मैं पानी की ओर बढ़ने लगा तो मुझे मुझे कोई और सरकाने लगा। शायद आपने इसका सही अर्थ न समझा हो। पर वो आदमी वहाँ लेटा हुआ किसी और की मदद की प्रतीक्षा कर रहा था कि कोई उसे उठाकर पानी में डाल दे। लेकिन उस आदमी ने सोचा कि अड़तीस वर्षों तक मैं तालाब की कगार पर खड़ा छटपटाता रहा, लेकिन इस वर्ष ऐसा नहीं करूँगा। या तो मैं इसमें गिरकर डूब जाऊँगा या जल के प्रथम स्पर्श से मैं चंगा हो जाऊँगा यहीं पर। ये कहना बंद कीजिए कि फला चीज मेरे वश के बाहर है। दूसरों को क्रोध करना बंद कीजिए कि तुम्हारे इस काम में कोताही करने के कारण मैं वो नहीं कर पाया। पच्चीस साल तक, पच्चीस साल पहले हुए हादसे का मातम आज मत मनाइए, क्योंकि वो बीत चुका, उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। मैंने तो सही सत्य खोजा है कि अच्छा अंत अच्छी शुरुआत का मोहताज नहीं है। अपने जीवन के कई साल मैंने इसी भ्रम में गवाए कि मुझे Yesu पर विश्वास है। बुराइयों से बचने की प्रेरणा तो मुझमें थी, किंतु मानवता के उच्चतम शिखर पर पहुँचने की चेष्टा नहीं की। अब मैं मानती हूँ कि हमें परमेश्वर के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता लानी होगी। हमें पूर्ण मानव बनने की चेष्टा करनी होगी, क्योंकि यही परमेश्वर की इच्छा है। वो हमें प्रतिफल जीवन का आनंद लेने के लिए प्रेरित करते हैं। हमें साधारण की बजाय सर्वश्रेष्ठ का चुनाव करने की शक्ति देते हैं। इसलिए आज मैं आपके समक्ष वो साधन प्रस्तुत करती हूँ जो साधारण मानसिकता में ईश्वरीय प्रेरणा जागृत करने में सहायक हैं।
आप जितना जानते हैं उससे भी अधिक आप हमारे लिए Joyce Meyer मिनिस्ट्रीज एशिया में महत्वपूर्ण है। हम आपकी सराहना करते हैं। आप सौभाग्यों का धन्यवाद देते हैं कि इस संसार भर की सेवकाई को आप सफल कर रहे हैं। एक साथ हम भूखों को भोजन, गरीबों को कपड़े दे रहे हैं और पूरे संसार में सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं। हमसे आज ही संपर्क करें या लॉग करें J M M India dot O R G. अपने प्रार्थना निवेदन भेजें, हमारे स्रोत के विषय जानें, Joyce की सभाओं के विषय जानें और जैसे हम पूरे संसार में मसीह के प्रेम को बांटते हैं तो आप हमारे साथ सहभागी हो जाएँ।